बाराबंकी से दिल दहला देने वाली ऐसी वारदात सामने आई है जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। हर किसी के मन में बस एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर ऐसा कोई कैसे कर सकता है? क्या प्रेम करने की सजा इतनी बड़ी हो सकती है? क्या एक भाई अपनी ही बहन का हत्यारा बन सकता है? तमाम सवाल हैं, पर जवाब हाँ है, क्योंकि एक शख्स ने इंसानियत की सारी हदें पार कर दी हैं। रिश्तों को शर्मसार करने वाली घटना बाराबंकी के फतेहपुर थाना क्षेत्र से आई है, जहां एक भाई ने अपनी ही बहन के प्रेम प्रसंग के चलते उसकी हत्या कर दी है। भाई ने सिर्फ हत्या ही नहीं बल्कि हैवानियत की सभी हदें पार करते हुए अपनी बहन का सर धड़ से अलग कर दिया। इतना ही नहीं, फिर सिर को लेकर गांव में घूमता रहा। सूचना मिलते ही एहतियातन पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि बहन के प्रेम प्रसंग के चलते गुस्साए भाई रियाज ने घटना को अंजाम दिया है। दरअसल आरोपी की बहन का गांव के एक युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था। कुछ दिनों पहले दोनों भाग गए थे, लेकिन युवती के परिजनों की शिकायत के बाद पुलिस ने दोनों को बरामद कर लिया था। मामले में पुलिस ने प्रेमी युवक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था और युवती को परिवार को सौंप दिया था। इस घटना के बाद से आरोपी रियाज अपनी बहन से नफरत करने लगा था और आए दिन घर में झगड़ा होता रहता था। लेकिन किसे पता था रियाज के मन में क्या चल रहा है। तभी शुक्रवार के दिन रियाज ने इस घटना को अंजाम दिया। आपको बता दें कि रियाज पहले से अपराध के कई मामलों में संलिप्त था। हाल में ही वो करीब पंद्रह दिन पहले ही जेल से छूटकर आया था। घटना के बाद भी रियाज को इस बात का कोई भी गिला शिकवा नहीं था। मामले में पिता ने अपने बेटे के खिलाफ हत्या का केस दर्ज करवा दिया है।
आज फतेहपुर थाने के ग्राम मिठवारा में रियाज नामक युवक जो चौबीस वर्षीय है, अपनी सगी बहन की हत्या गला काट करके कर दिया। उसकी बहन पूर्व में एक गांव के ही लड़के के, जो उसी धर्म बिरादरी का है, उसके साथ भाग गई थी, जिसमें उसके पिता के द्वारा अभियोग पंजीकृत कराया गया था और वह जेल में था। इस लड़की से नाराजगी के कारण उसने गला काटा और इस सूचना पर पुलिस तत्काल गांव में पहुंची और उसको गिरफ्तार कर ली है। अभियोग पंजीकृत करके विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।
फिलहाल ऑनर किलिंग की इस सनसनीखेज वारदात से पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। दिल दहला देने वाली घटना को जिसने भी देखा वो सहम गया।
हर किसी के मन में बस यही सवाल है, आखिर कोई अपनी बहन के साथ ऐसा कैसे कर सकता है?
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।